आज मद्यप्रदेश का एक इतियासिक दिन है एक मील का पत्चर है ऐसी योजना जो दस साल पहले कोई सोच नहीं सकता था किसीने सोचा नहीं था कि मेट्रो भी हमारे मद्यप्रदेश में आईगी इंदौर और भोपाल आईगी तो आज एक इतियासिक दिन है एक नहीं शुरूबा थे मद्यप्रदेश की इस विकास यात्रा में पर मेरे लिए भी एक स्वपना सैकार हो रहा है इसका इतियास मैं बताना चाहता हूँ मैं जब शेरी विकास मंत्री था और मैं राजस्थान गया जैपूर गया एक मेट्रो के कारिक्रम में मेट्रो की शुरूबात हो रही थी जैपूर में मैंने अपने मन में सोचा कि मेट्रो की जैपूर तक आगई राजस्थान तक राजस्थान में होईगी हमारे मढद्य प्रदेश में इसका कोई नाम निशान नहीं है मैंने दिल यह को आप्स आकर मैं शहारी विकास मंत्री था मैंने जो राज्यकेव शहरी विकास मंतरी थे बाभुलाल गौर जी उनको फोन किया मैंने कहा कि आप DPR बनाना शुरू करिये बोपाल की और इंदौर की और हम मेट्रो बोपाल और इंदौर में लाएंगे उन्होंने कहा ये DPR में तो DPR में तो बहुत खर्चा लगता है बहुत खर्चा लगता है ये खर्चा कहां से आएगा DPR बनाने का ये बात तो सही है कि DPR बनाने में काफी खर्चा लगता है तो मैंने कहा ये DPR का खर्चा केंद्र सरकार आपको देगी आप DPR बनाना शुरू करिए लगबग DPR बन गई थी पर दभी हुई थी फाइलों में दभी हुई थी पिछले कुछ बहिनों में मैंने जय बर्दन सिंग जी को कहा कि इसकी हम टाइमलाइन बनाएं सीमा बनाएं प्रोग्राम बनाएं कि यह कब तक हम इसकी शुरुवात कर पाएंगे इस पर हमने कई मीट जार भी मर्श किया मेट्रो कहां आएगी कहां जाएगी किती बड़ी होगी कहां से पैसे आएगा है और है इसकी शुरुवात कब हो जब दिल्ली में मेट्रो बन रही थी जिसका पहला फेज था आज तो तीसरा फेज भी कंप्लीट होने जा रहा है कि उस समय प्रश्ण था घाजी आप दोंगा जोड़ें गुर्गाउओं को जोड़ें फरीदाबाद को जोड़ें , और उस समय मैंने तरह किया था कि बो टो हम जोडते रहेंगे हम शुरुवात तो करें इस चक्कर में पढ़ जाएंगे रहेंगे इसमें उलज गये हैं यहां से जाएं वहाँ से ज में यह एक निया इतियास मंद्यप्रदेश में बनने जा रहा है कि मुझसे मुझसे किसी ने पूछा कि क्या मेट्रों की आवरशक्ता है कि मैं बताता हूं कि आवरशक्ता है कि आज जिस प्रकार की व्रिद्धी हो रही है जिस प्रकार की हमारी आवादी बढ़ रही है जन संक्या बढ़ रही है इंदौर में बोपाल में हमारा इंदौर को हम कैसे बचाएं इंदौर को हम कैसा एक सुन्दर शेर बना के रखें इंदौर की जो जन संक्या है हर शेर की एक दोने की चमता होती है जिसको कहते हैं केरिंग कपैसिटी इंदौर की कैरिंग कपैसिटी खतम हो रही है तो प्रश्न था कि क्या करें इंदौर की मास्टर प्लैन की बात हुई मैंने शुरू में कहा कि बोपाल को इंदौर को हमें इसे फैलाना पड़ेगा आप सब दिल्ली गए हैं कि सोचिए अगर नौइडा नहीं बना होता प्लाया गया मंबई में क्या किया नवी बंबई बनाया थाना को बढ़ाया थाना में ऐसी ओजनाय लाएं जहां जो बंबई के बीच में थे कोई नवी बंबई चला गया कोई थाना चला गया मंबई का फैलाव हुआ तो आज हमें भविष्य का सोचना है पांच साल बाद क कैसा में दोर चाहते हैं पांच साल बाद हम कैसा भूपाल चाहते हैं दस साल बाद का कैसा लें दोर दोर पाल चाहते हैं हम चाहेंगी के फिलाएं पर जो आज to की ट्रेफिक लखे ग्राथ हुए यह दोने की कपैसिटी भड़नी सकती हमारी पानी की बात होए नाली की बात होए सड़क की बात होए पार्किंग की बात होए ट्रैफिक की बात होए इसके लिए मेट्रो की आविशक्ता है अगर नौइडा तक नहीं बनती मेट्रो अगर गुर्गाओं तक नहीं बनती मेट्र कोई गुरुगाओं नहीं जाता है तो इसलिए यह एक शुरुबात है यह शुरुबात है कि अम इंदोर को सुरक्षित रखें और इसी से इंदोर सुरक्षित रहेगा यह तो पहला फेज है अभी तुल्ची सिलाबट जी कह रहे थे कि स्वामने तक जानी है तुल्ची अबशक्ता जरूर पूरी की जाएगी यह अबशक्ता इसलिए है कि हम कित्ती दूर अजयन तक ले जाएं सानुर तो थोड़ा आगे आएगा पर हमें तो जैन तक का जैसे जै बर्दन सिंग कह रहे थे हम उजयन तक ले जाएं पीतंपुरा तक ले जाएं यह आवशक्ता पड़ेगी तभी हम इंदोर को सुरक्षित रख पाएंगे अगर पीतंपुर के लिए अगर सावनेर तक में हमारी मेट्रो जाती है तो जो बोज है जो इंदोर का बोज है यह बोज भी फेलेगा यह इस तृष्टी से हमें देखना है और मुझे पूरा विश्वास है कि आ आज यह जिम्मेदारी केवल गवर्मेंट की नहीं है हमें भी अपने आप एक नई सोच रहनी लानी पड़ेगी कि हम यह ना कहें हम केवल इंदोर में रहना चाहते हैं इसलिए हम मेट्र इंदोर मेट्रपॉलिटन एरिया बना रहे हैं मेट्रपॉलिटन एरिया जिसमें अ केबल इंदॉर नगर नेकम ही नहीं नगरनिग हमेरी नहीं तरे उसमें कि अराव भी जुड़ेगा उस में दिवास का कि हुच हिस्सा जुडा सकता है उसमें जार का कुछ ह्सा जुडा सकता है कि अगपर Himself कि कि आवागवन की सुविधा तो हुए वह स्कूल हुए वह हस्पताल हुए जब नॉइडा का निर्मान हो रहा था मैं उस समय युवग कॉंगिस में था आप में से जो नॉइडा गए हैं वहां जो आप विक्षार ओपन देखते हैं वह विक्षार ओपन मैंने अपने हाथ से क इसलिए नॉइडा बन पाया वहां बैंक नहीं था सडक नहीं थी स्कूल नहीं था हस्पताल नहीं था तो शुरूवाद करी आवागमन शुरूवाद करी स्कूल बने तब लोग नॉइडा शिफ्ट करने लग गए गुर्गाव में यह हुआ पहले वहां की बुन्यादी पढ़ेंगी। तो एक नए नजरीय से हमें देखना हैं अपने शehron को हमें एक नए कि हम अपने प्रदेश को एक सुंदर प्रदेश इस विकास्षील प्रदेश हम बना पाएं यह हमारी मन्शा है तो मेट्रोपोलिटन एरिया इंदॉर मेट्रोपोलिटन एरिया बनाएंगे इसकी हमने योजना बना लिए भोपाल मेट्रोपोलिटन एरिया बनाएंगे यह सब जब जुड़ जाएगा ताकि इंदोर का बोज कम होए तुम मुझे जादा ना बोलते हो या आप सही कहना चाहता हूं इसमें समाज का भी बड़ा योगदान रहेगा आपको अपनी सोच में भी परेबरतन लाना पड़ेगा यह जिम्मेदारी केबल सरकार की नहीं है समाज की है हमारे व्यापारियों की है हमारे उद्योग पतियों की जिम्मेदारी है कि सब कहें कि हम इंदोर में केबल यहीं रहेंगे मैं तो यह चाहूंगा कि जैसे हमारा मेटर पॉलटन एडिया हुए गवर्मेंट भी अपने जो बड़े-बड़े ओफिस हैं इनको बाहर बेजे यह बाहर बेजे बड़ बड़े ओफिस जो बनाए हुए है बोपाल में जो बड़े-बड़े ओफिस हैं सरकार इशास्की ओफिस हैं इनको थोड़ा भाहर बेजे ताकि वो एक मैगनेट बनेंगे यह हमारी सोच है और मुझे पूरा इस बात की पूरी उमीद है कि आपका विश्वास हमारे सरकार क पती मेरे पती बना रहे इस से हमें वो स्वपना पूरा करने के लिए बल और शक्ती मिलेगी आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद अगर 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 अगर